तमाम राज्य सरकारों को लेकर SupremeCourt की तरफ से की गई टिप्पणी को विपक्ष भुनाने की कोशिश करता दिख रहा है। महाराष्ट्र के तमाम ऐसे नेता जो अक्सर असंसदीय शब्दों का इस्तेमाल करते पाए गए, उसमें सबसे पहले स्थान पर आते हैं uddhav thackeray के लाडले sanjay raut. अगर EknathShinde और bjp के गठबंधन वाली सरकार इन पर कानूनी कार्रवाई कर देती तो ये विपक्ष तानाशाह की सरकार करार देने में जरा भी देर नहीं लगाती, लेकिन जब कार्रवाई नहीं हुई तो SupremeCourt की तरफ से टिप्पणी को ढाल बनाकर यही नेता bjp और EknathShinde की शिवसेना को घेरने की नापाक कोशिश कर रहे हैं। SupremeCourt की तरफ से क्या बड़ी टिप्पणी की गई है और क्यों विपक्ष के नेता अब एक सुर में बोलते दिखाई दे रहे हैं, इसका हम इस रिपोर्ट में राजनीतिक पोस्टमार्टम करेंगे। आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, देखते रहिए मुद्दा गरम है। uddhav thackeray गुट के नेता sanjay raut के हमने बहुत सारे ऐसे बयान देखे और सुने हैं जिनमें उन्होंने अक्सर संसदीय भाषा की गरिमा को लांघने की हिमाकत की है और उनका ये सिलसिला अगाड़ी की गठबंधन वाली सरकार के समय से ही देखने के लिए मिला। ऐसे ही पक्ष विपक्ष में अनर्गल बयान देने वालों की लंबी फेरिस्त है। मसलन अब भड़काऊ बयानों पर नकेल न कसे जाने को लेकर के खुद SupremeCourt की टिप्पणी पर जमकर राजनीतिक रोटियां सेकी जा रही हैं। दरअसल SupremeCourt ने एक अवमानना याचिका पर सुनवाई के दौरान नफरती भाषण देने वालों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने में विफल रहने के लिए महाराष्ट्र सहित कई राज्य प्राधिकारों के विरुद्ध टिप्पणी की है। SupremeCourt ने कहा है कि हम अवमानना याचिका पर सुनवाई कर रहे हैं क्योंकि राज्य सरकारें समय पर कार्रवाई नहीं कर रही हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि राज्य अक्षम, शक्तिहीन हो चुका है और समय पर कार्रवाई नहीं कर रहा है। अगर राज्य सरकारें चुप हैं तो फिर हमारे पास में राज्य होने का ही फायदा क्या है। SupremeCourt ने साफ तौर पर कहा कि हमारे पास में फिर राज्य होने ही नहीं चाहिए। कोर्ट की टिप्पणी के बाद में महाराष्ट्र congress अब cm EknathShinde से इस्तीफे की मांग कर रही है। महाराष्ट्र congress अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि shinde सरकार ने पिछले नौ महीनों में महाराष्ट्र की छवि को बड़ा झटका दिया है। कुछ संगठनों के भड़काऊ भाषणों के कारण सांप्रदायिक दंगे बढ़ रहे हैं, लेकिन उनके खिलाफ में कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। उन्होंने कहा कि अब शीर्ष अदालत ने भी राज्य सरकार को नपुंसक और शक्तिहीन कहकर के अपना गुस्सा व्यक्त किया है क्योंकि ये तुरंत कार्रवाई नहीं करती है, और पूछा है कि अगर वो चुप रहती है तो हमारे पास में राज्य आखिरकार है ही क्यों। पटोले ने मांग की है कि ये सीएम shinde, उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis सरकार पर बड़ा तमाचा है SupremeCourt की ओर से, और उन्होंने सत्ता में बने रहने का कोई भी अधिकार नहीं है। उन्होंने सत्ता पर काबिज रहने का अधिकार खो दिया है। उनकी निष्क्रियता के कारण धार्मिक विवाद हाथ से निकल रहे हैं, उन्हें तुरंत पद छोड़ देना चाहिए, ये नाना पटोले ने कहा।
सुप्रीम कोर्ट की नाराजगी का समर्थन करते हुए उन्होंने आरोप लगाया कि राज्य की कानून व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा चुकी है और सत्तारूढ़ शिवसेना bjp के सांसद और विधायक खुले तौर पर लोगों और विपक्षी नेताओं को धमकाते हैं। नाना पटोले ने कहा कि कुख्यात सट्टेबाज के परिवार की गृह मंत्री devendra fadnavis के आवास में खुली पहुंच है, लेकिन वो इससे अनजान हैं। निर्वाचित नेताओं, पूर्व मंत्रियों और विधायकों को राज्य में धमकी दी, दी जा रही है और उन पर हमला भी किया जा रहा है, लेकिन कोई कार्रवाई शुरू नहीं की गई। सत्ता पक्ष के एक विधायक ने गोली चलाई, लेकिन वो पुलिस कार्रवाई से बच गया। सकल हिंदू समाज यानी कि एसएचएस की हाल की रैलियों को जिक्र करते हुए जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना गुस्सा प्रकट किया है, उन्होंने कहा कि वो बहुत ही ज्यादा दरअसल बेहद उत्तेजक और भड़काऊ बयान दे रहे हैं, जिसने सामाजिक शांति के लिए खतरा पैदा किया है। उन्होंने कहा कि कुछ संगठनों ने विरोध किया और पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई है, लेकिन कानून लागू करने वालों के हाथ बंधे हुए हैं, क्योंकि सरकार खुले तौर पर कट्टरपंथी समूहों का समर्थन कर रही है। नाना पटोले ने कहा कि सरकार से ऐसे समूहों पर अंकुश लगाने की उम्मीद की जाती है, लेकिन इसमें इच्छा शक्ति की कमी है जो संगठनों को पनपने देता है और दुनिया के सामने मुंबई और महाराष्ट्र की निष्पक्ष छवि को धूमिल करता है। वैसे पटोले ये भूल गए कि उनके शासनकाल में किस तरीके से महाराष्ट्र की जनता से लूट खसोट का काम चल रहा था। 100 करोड़ रुपए प्रति महीने की दर से वसूली चल रही थी, पुलिस का बेजा गलत इस्तेमाल किया जा रहा था। आगे पटोले ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार के लिए जिस शब्द का इस्तेमाल किया है वो आज तक किसी भी सरकार के लिए नहीं किया गया। वो खुद दिखाता है कि स्थिति कितनी ज्यादा गंभीर है। इसके अलावा दोस्तों, राष्ट्रवादी congress पार्टी के नेता और sharad Pawar के भतीजे अजीत पवार भी अब इस मुद्दे को भुनाने की जुगत में जुट चुके हैं। महाराष्ट्र विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अजीत पवार ने नफरती भाषण पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी को लेकर shinde सरकार की आलोचना की है और कहा है कि कई दलों ने बार-बार इस मुद्दे को उठाया है। औरंगाबाद में दरअसल बुधवार की रात हुई भीड़ की हिंसा का जिक्र करते हुए उन्होंने यह भी कहा कि शांति भंग करने की कोशिश की जा रही है महाराष्ट्र में। पवार ने कहा कि कल सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को अक्षम सरकार कहा, क्या ये महाराष्ट्र का अपमान नहीं है? EknathShinde devendra fadnavis सरकार के लिए ये बहुत ही बड़ी शर्म की बात है, ये अजीत पवार ने कहा। उच्चतम न्यायालय ने कभी किसी सरकार के लिए इस तरीके की टिप्पणी नहीं की। नासिक जिले के दौरे पर आए राष्ट्रवादी congress पार्टी यानी कि ncp के वरिष्ठ नेता अजीत पवार ने कहा कि सरकार को कोर्ट की टिप्पणी को गंभीरता से लेना चाहिए और सत्ता में बैठे लोगों को, को दरअसल आत्ममंथन करने की जरूरत है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर तत्काल बैठक बुलाई जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि विपक्ष इस मुद्दे को उठाता रहा है, लेकिन सरकार के प्रमुखों को इसके बारे में बताया जाना पसंद नहीं है। पवार ने कहा कि पहले भी अदालत ने कहा था कि राजनीति और धर्म अलग-अलग होने चाहिए। सांप्रदायिक घृणा को फैलने से रोकने के लिए सावधानी बरतनी जा, बरती जानी चाहिए और ऐसी स्थितियों से बचना चाहिए जिससे कानून व्यवस्था की समस्या पैदा हो सकती है। दरअसल बुधवार की रात औरंगाबाद में भीड़ की हिंसा का जिक्र करते हुए पवार ने कहा था कि क्या ये दो समुदायों के बीच में नफरत पैदा करने की कोशिश है। पुलिस को पूछताछ करनी चाहिए और मास्टरमाइंड का पता लगाना चाहिए। पुलिस को बिना किसी राजनीतिक दबाव के काम करना चाहिए। एक वरिष्ठ अधिकारी ने दरअसल गुरुवार को बताया कि औरंगाबाद में 500 से अधिक लोगों की भीड़ ने पुलिस कर्मियों पर कथित तौर पर अटैक कर दिया। जब कुछ युवक आपस में भिड़ गए तो राष्ट्रवादी congress पार्टी के नेता ने नासिक में प्याज किसान की समस्याओं के बारे में भी बात करना शुरू कर दिया, जहां बड़ी मात्रा में प्याज की पैदावार होती है। उन्होंने कहा कि सरकार को क्षेत्र में नेफेड के प्याज खरीद केंद्रों को फिर से शुरू करना चाहिए ताकि किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य मिल सके। आप लोग समझ सकते हैं कि वो लोग किसान के मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी और shinde के गठबंधन वाली सरकार को ज्ञान दे रहे हैं, जिन्होंने ढाई साल में सत्ता पर रहने के बावजूद भी किसान के लिए कोई कदम नहीं उठाया। दरअसल National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India देश में कृषि उत्पादों के लिए शीर्ष खरीद और विपणन एजेंसी है। तो ज्ञान दिया जा रहा है EknathShinde और bjp के गठबंधन वाली सरकार को किसानों के मुद्दे को लेकर के, लेकिन ये लोकतंत्र है, यहां पर विपक्ष पक्ष दोनों मिलकर के अगर काम करें तो, तो मुझे लगता है कि किसानों के हित में अच्छे फैसले लिए जा सकते हैं। लेकिन खुद अपने गिरेबान में झांक करके नहीं देख रहे हैं अजीत पवार की ढाई साल तक वो सत्ता पर काबिज रहते हैं महाराष्ट्र में। किसानों के लिए उन्होंने क्या काम किए हैं, क्या इसका लेखा जोखा वो दे सकते हैं? और रही बात कानून व्यवस्था की, तो EknathShinde सरकार और uddhav thackeray और जो अगाड़ी की पूरी की पूरी सरकार थी उसमें जमीन आसमान का फर्क दिखाई दे रहा है। SupremeCourt की इस टिप्पणी पर राजनीतिक रोटियां सेकने वाले ये नेता शायद भूल गए हैं कि पालघर का मामला उन्हीं की सरकार के टाइम पर हुआ था। पालघर में साफ तौर पर तमाम साधुओं की खुलेआम हत्या कर दी जाती है, लेकिन uddhav thackeray के नेतृत्व में जो सरकार चल रही थी वो दरअसल इस तरीके से बिहेव कर रही थी जैसे महाराष्ट्र में कुछ हुआ ही ना हो, और आज वो ज्ञान देते दिख रहे हैं SupremeCourt की टिप्पणी पर। बहरहाल इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।